गाजा का हर कोना तबाही से धधक रहा है साल 2023 गाजा के लिए इतिहास में दर्ज हो चुका है और वो भी एक ऐसा इतिहास जिसने गाजा को मिट्टी में मिला दिया है गाजा के हर कोने में खंड हर तबाही की गवाही दे रहे हैं लेकिन क्या ये युद्ध सिर्फ गाजा के लिए तबाही लेकर आया है या फिर इसरायल को भी इस युद्ध की भारी की मच्चुकानी पड़ी है इसका जवाब है हाँ गाजा युद्ध इसराइल को ऐसे जख्म दे रहा है जिसे वो कभी भूला नहीं पाएगा वो इसलिए क्योंकि गाजा के हर कोने में हर रोज इसराइली सैनिकों की कबर खुद रही है उसकी तस्दीक गाजा से आ रहे हैं ये वीडियो कर रहे हैं जिनमें आईडियाफ की तबाही का वंजर साफ दिख रहा है दरसल अब अल जैतोन में हमास के लड़ाकों ने एक बैरल आकार वाले आईडी से इसराइली सेना के एक वाहन पर हमला किया है और ये हमला अलकुट्स ब्रिगेट के लड़ाकों ने किया है जिसमें आईडीयाफ के कई जवानों के मारने और घायल होने की खबर है वहीं अलकासिम ब्रिगेट्स के स्नाइपरों ने दो इसराइली सेनिकों को अलजैतोन में शिकार किया है इसके अलावा नेटजेरिम एक्सिस में उत्तर की तरफ तल, अलहवा और अलजैतोन में भी आईडीयाफ की मिलिटरी कमांड पर हमला किया गया है हमास का कहना है कि इस हमले में आईडीयाफ की 16 वी रिजर्फ पैदल ब्रिगेट को काफी नुकसान हुआ आपको बता दें कि तल हवा में हुए अलकुद्स के हमले का एक वीडियो सामने आया है जिसमें साफ दिख रहा है कि कैसे अलकुद्स के लड़ाके पहले तो अपने हथियार इकठा करते है इसके बाद ये सभी राइफल लेकर एक इमारत में घुश जाते है और इसके बाद ये लड़ा के दूर तक बिल्डिंग में तैनात आईडियो के एक जवान पर तावड तोड फाइरिंग कर देते है इसके बाद इनके उपर IDF जवाबी फायर करती है तब ही अलकुच का एक लड़ा का राइफल से उपर बिल्डिंग में तैनात IDF के एक जवान पर फायरिंग कर देता है और इसी दोरान भीषण गोली बारी होने लगती है और इसके बाद इलाके में IDF के एक रेस्क्यू हेलिकॉप्टर को देखा जाता है अलकुच के इस हमले के बाद दक्षणी जयतौन में हुए अलकासिम के एक अटैक का भी वीडियो आया है यह वीडियो अलकासिम के स्नाइपर उप्रेशन का है जिसमें उसने IDF के दो जवानों को धेर करने का दावा किया है इस वीडियो में साफ दिख रहा है कि दूर एक बिल्डिंग में IDF के कुछ सैनिक पोजिशन लिए हुए होते है इन में से एक जवान दीवार में छेत करता हुआ दिख रहा है और इसके तुरंद बाद एक जवान बिल्डिंग की खिड़की पर नज़र आता है और तब ही अलकासिम का लडाका उस पर फायर कर देता है और इस फायरिंग में खिड़की पर लगी फटे जैसी चीज नीचे गिर जाती है